सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं stock market A to Z channel. Guys, आज हम बात करने वाले हैं Nifty एंड bank nifty के ऊपर। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि परसों यानी थर्सडे के दिन क्या है, 15 अगस्त। तो 15 अगस्त की सबसे पहले तो सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। 15 अगस्त के दिन क्या रहेगा, मार्केट का रहेगा हॉलीडे, और जिस वजह से क्या होने वाला है कि कल बुधवार को मतलब wednesday को Nifty एंड bank nifty दोनों की एक्सपायरियाँ होने वाली है साथ में। तो हम बात करेंगे आज के इस एपिसोड में Nifty एंड bank nifty के इंपॉर्टेंट लेवल के बारे में, जो आपको एक्सपायरी के दिन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। देन शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूँगा हमारे प्रीवियस लेवल के, जो कि मैंने आपको कल के दिन बताए थे। तो आप उन लेवल्स के मैंने जैसे जिस तरीके से बताया था, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मैंने ऊपर के लेवल नहीं दिए थे। bank nifty के अंदर मैंने आपको बता दिया था कितना 50,800 ऊपर रेजिस्टेंस है। देन उसके बाद अगर ऊपर निकलेगा तो हम बात करेंगे और 51,200 तक कहीं ना कहीं हमको क्या दिख रहे थे, टारगेट दिख रहे थे। पर मैंने ऊपर के लेवल्स को ज़्यादा तवज्जो नहीं दी थी। क्यों? क्योंकि मुझे लग रहा था कहीं ना कहीं कि मार्केट नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको मतलब क्लियर कट बताया था कि अगर इस जोन में कहीं भी मार्केट ओपन होता है, ये वाले जोन में, ये यहाँ से ऊपर से यहाँ पे मतलब 600 से लेके 450 के जोन में मार्केट ओपन होता है, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा वेट करना है और इसके नीचे आपको ट्रेड लेना है, नीचे के लिए, और ऊपर ट्रेड लेना है ऊपर के लिए। तो मार्केट क्या हुआ, ऊपर जोन में खुला और नीचे अगर मैं बात करूँ तो इसके नीचे ही क्या हुआ, सस्टेन करना स्टार्ट कर दिया मार्केट ने। सेकंड कैंडल से पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, सॉरी मैंने पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाया, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पर अपन बात कर लेते हैं। जस्ट अ मिनट, यहाँ पे इस जगह पर मार्केट ओपन हुआ था, तो यहाँ से नीचे सस्टेन करना चालू किया और इन लेवल्स पे आप देख सकते हो किस तरीके से नीचे आया, देन फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया, देन फिर नीचे आ गया। और हमारे कुछ लेवल्स जो हमने नीचे तक के दिए थे 850 तक के, वहाँ पे उसके आसपास ही मार्केट कहीं ना कहीं क्लोज होता हुआ दिख रहा है। इसी तरीके से Nifty की अगर मैं बात करूँ तो Nifty में भी सारे लेवल्स पे क्या हुआ है कि हमको सपोर्ट मिला है और सारे लेवल्स पे हमको काफ़ी बढ़िया काम करने के मौके मिले हैं। इस जगह पे आप देख सकते हो यहाँ से मार्केट नीचे निकला, नीचे निकलने के बाद यहाँ पर रिटेस्ट किया, फिर नेक्स्ट सपोर्ट तक गया, देन फिर मार्केट यहाँ से ब्रेक किया, तो उसके बाद फिर नेक्स्ट सपोर्ट तक गया, ठीक है ना, जो कि हमारा कितने का था, 24,100 का लेवल मैंने क्लियर कट आपको दिया था, ठीक है। अब अब बात कर लेते हैं कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल होने वाले हैं। तो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल आपके कुछ इस तरीके से रहेंगे। यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको, जस्ट अ मिनट, ठीक है। ये लेवल हमारे लिए कल के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ऊपर के लेवल पचास हज़ार दो सौ तक के शायद लेवल मैंने कल दे दिए थे आपको, तो वो जो लेवल हैं आपके पास अगर लगे रखे हुए हैं तो बेटर है, अदरवाइज कल का वीडियो देख के आप फिर से उनको लगा सकते हो। देन अभी अगर अपन बात करें तो नीचे सपोर्ट अब क्या-क्या निकल के आ रहे हैं, तो नीचे की सपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले तो हमारा अब जो लेवल है वो है कितना, फोर्टी नाइन थाउजेंड एट थर्टी का लेवल है जिस जगह पे मार्केट क्लोज हुआ है, ठीक है। अगर मार्केट इसी किसी रेंज में ओपन हो जाता है, यहीं कहीं रेंज में ओपन हो जाता है और यहाँ से निकल के ऊपर की साइड आता है तो अप साइड के लिए हमें एक ट्रेड मिल सकता है bank nifty के ऊपर, क्योंकि एक्सपायरी है तो आपको स्टॉप लॉस यहाँ पे प्लेस करना चाहिए। और इसके बाद आप यहाँ से ये वाली जो रेंज बनाई है मार्केट ने, इस रेंज के ऊपर जैसे ही मार्केट निकलेगा तो आपको क्या करना है, अप साइड के लिए वेट करना है। तो एक छोटा सा रेजिस्टेंस आपको इस जगह पे मिल जाएगा जो कि ये पचास हज़ार पचास के आसपास, कहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास ये एक रेजिस्टेंस यहाँ पे मिल जाएगा। एक शॉर्ट टारगेट आप यहाँ पे ले सकते हैं। देन ऊपर के लिए आपके फिर दूसरा टारगेट जो निकल के आएगा पचास हज़ार दो सौ का टारगेट आपको ऊपर के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दो टारगेट आपको ऊपर के लिए मिल जाएंगे bank nifty के अंदर। और बाई चांस यहाँ से अगर निकल के नीचे की साइड जाता है तो नीचे की साइड अपने पास जो टारगेट रहेंगे forty nine thousand six seventy के, देन आपको forty nine thousand five thirty के, देन उसके बाद जो टारगेट रहेंगे आपको forty nine thousand three eighty के टारगेट आपके नीचे के लिए bank nifty में इंपॉर्टेंट होने वाले हैं कल के लिए, ठीक है। तो आई होप कि ये सारे लेवल्स आपने नोट कर लिए, नहीं नोट करें तो आप एक बार नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या पॉज करके आप ये लिख लीजिएगा। देन देन अपन बात करते हैं किसकी, Nifty फिफ्टी के बारे में, ठीक है। Nifty फिफ्टी के लेवल क्या इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उसके लिए भी अपन बात कर लेते हैं। हाँ, आ, किसी को अगर क्वेरी हो रही है कि ये वाले जो लेवल्स हैं, ये ट्रेंड लाइन वगैरह मैंने क्यों लगाई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ट्रेंड लाइन मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रही है आज के दिन में। ट्रेंड लाइन इसलिए लगाई थी कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि मार्केट प्रीवियस टाइम से ही पहले ये वाली ट्रेंड लाइन को आप देखो तो यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लेता हुआ यहाँ तक गया, देन यहाँ से ब्रेकआउट होने के बाद एक ट्रेंड लाइन ये भी फॉलो कर रहा था मार्केट, तो यहाँ तक के टारगेट अपन को मिल चुके थे। तो मतलब यहाँ से यहाँ तक अपन ट्रेड कर सकते थे अगर ट्रेंड लाइन को देखें तब भी, अदरवाइज अपन सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर भी काम कर सकते थे। ये वाला सपोर्ट ब्रेक हुआ, अपन को इस वाले सपोर्ट तक का क्या हुआ कि टारगेट यहाँ पे मिल गया है, इसलिए मैंने ये लगाए थे, ठीक है ना। अब चलते हैं अपन लेवल्स के ऊपर। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगा लिया है। अभी मार्केट में यहाँ पे सेम आपका रहेगा, सेम आप चेक कर लीजिएगा, जिस तरीके से मैंने bank nifty में आपको बताया उसी तरीके से Nifty में भी यहाँ पे क्या रहेगा कि एक ये रेंज रहेगी, ठीक है। ये वाली जो रेंज रहेगी, ये रेंज रहेगी आपकी चौबीस एक सौ साठ से लेके चौबीस एक सौ की रेंज, ठीक है। ये साठ पॉइंट की रेंज रहेगी। इस साठ पॉइंट की रेंज से अगर मार्केट ऊपर निकलता है, ठीक है, ऊपर निकलता है तो आपको चौबीस दो सौ, ठीक है ना, कितना चौबीस दो सौ, एंड ये एक रेजिस्टेंस का काम कर सकती है चौबीस चौबीस दो सौ पचास के आसपास, ठीक है। और ऊपर के लिए एक और रेजिस्टेंस निकल के आता है चौबीस तीन सौ का, ठीक है। ऊपर के लिए ये रेजिस्टेंस है। अगर बाई चांस इस वाली रेंज से निकल के नीचे मार्केट जाता है तो ये वाली जो रेंज है चौबीस एक सौ बीस की रेंज है, इसको आप थोड़ा सा अवॉइड करो। अगर मार्केट चौबीस सौ के नीचे निकलेगा तब अपन यहाँ पर ट्रेड मारेंगे, ठीक है ना। चौबीस सौ के नीचे जैसे ही मार्केट निकलेगा तो twenty four thousand, twenty four thousand one hundred के नीचे निकलेगा तो मार्केट अपन को टारगेट देगा चौबीस हज़ार पचास का एंड टारगेट रहेंगे अपने तेईस हज़ार नौ सौ साठ के। ये नीचे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल आपको कल के दिन में bank nifty के लिए देखने को मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो आई होप कि आपको ये सारे लेवल्स नोट डाउन कर लिए होंगे और ये लेवल्स पे आप क्या करोगे, अपने चार्ट पे लगा के रखो और इन लेवल्स पे मार्केट किस तरीके से मूवमेंट करता है, रिएक्ट करता है, आप कुछ दिन उनको प्रैक्टिस करो, ठीक है। और ये लेवल लगाते वगैरह कैसे, इसके लिए मैं स्पेशली इस बार सैटरडे को वीडियो बनाने वाला हूँ कि ये लेवल निकालते कैसे इंट्राडे के लिए। तो आप सैटरडे को वो वाला वीडियो फुल फ्लेज वीडियो रहेगा कि आप इन लेवल्स को कैसे निकालते हो, क्या इनका लॉजिक रहता है, सारी चीज़ें मैं आपको सैटरडे को बता दूंगा, ठीक है ना। अगर आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर मत जाना। मिलता हूँ मैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।